नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल दे ट्रेडबूल ओफिशल में दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे कि कल नौ जून के दिन बैंक निफ्टी कहां पे कामकश कर सकता है मार्केट ने अपने लिए कहां पे कॉल और प मार्केट में एकस्पाइरी का दिन है मार्केट वॉलटाइल हो सकती है दूसरी जीस जितने सेफ ट्रेडर्स हैं वो 16 जून वाली ही एकस्पाइरी में काम करें ताकि आप प्रीमियम डीके से बच सकें अब आज दिखिए दोस्तों इस मार्केट ने कहां पे कामकश किया 24,180 के लेवल के आसपास ओपन होते ही मार्केट के अंदर एक जवरदस्त सेलिंग प्रेशर देखा गया और मार्केट ने अपने दिन का लोग सुबार आरवे की मिटिंग से पहले यहां पे तकरीबन 34,800 के आसपास लगा दिया था इसके बाद दोस्तों मार्केट ने जैसे ही आरवे की पीटिंग की अनाउंचमेंट आई एक जबरदस्त डब्री बनाते हुए उपर की तरफ हमें 35,400 का लेवल दिखा दिया अब इसके बाद दोस्तों दिखिए मार्केट ने काफी देर साइडवेज रहने के बाद एक एन शोल्डर पैटर्न बनाते हुए जबरद पॉल नीचे की दरफ दिखाया दोस्तों मार्केट ने बहुत जबरदस मुवमेंट देने के बाद काफी देर यहां पे एक साइडवेज मुवमेंट में ट्रेड किया है अगर आप ध्यान से देखेंगे मार्केट ये एक जोन में काम कर रही है अब कल इस जोन का यहां तो ब्रेक आउट होगा या इसका कल ब्रेक डाउन होगा अब कल आपने क्या करना है आप कल पुट की पुजिशन में अभी बैठिएगा अगर मार्केट आपको ये लेविए 34,850 अगर ये तोड के मार्केट नीचे निकलती है तो डेफिनेट यहां पे उट की पुजिशन बनानी बनती है टार्गेट आपके पैंक टिफ्टी में 34,700 और 34,650 तक के नीचे की तरफ रह सकते हैं और अगर इस जोन का प्रेक आउट होता है तो आपको कॉल की सिर्फ एक केडिशन में बैटनी है अगर मार्केट 35,000 के लेवल को क्रॉस करती है तो कॉल की पुजिशन में बैट साइगेगा टार्गेट आपके 35,200 और 35,250 तक के रह सकते हैं तो दोस्तों ध्यान से एक्स्पाइरी का दिन है प्रीमिय बहुत जारा डीके होगा इसलिए सेफ ट्रेडिंग करें वीडियो बसंद आई होगी तो डेफिनिटल लाइक का बटन जुर्ण प्रेस करिएगा आपने अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के ली नमस्ते थैंक यू और बबाए